गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? भाई आज भी आ गए थे खेत में, तो अभी गए पापा चालू करने के लिए, मोटर चालू कर देते और लगा देते पानी। चलो आ, आज की भी ठंडी भाई, बहुत ठंडी आज। तो चलो लगाते अब पानी। तो दोस्तों अब तो आ चुके दूसरे खेत में। कल जो गेहूँ को पानी वाला था ना उस खेत में, तो अभी कांधे में जा रहे पापा पाइप लगाने के लिए, हम आ गए यहाँ पर शुरू करने के लिए। तो यहाँ पर भी अब शुरू कर देते, मतलब दोनों खेत का पानी चालू। उस खेत में भी गेहूँ में पानी चालू कर दिया, इस खेत में कांदे में। तो अभी पाइप लगा कर, दो पाइप लगा कर फिर चल जाते हैं घर, क्योंकि आज नहीं रुकने वाली भाई, आज तो बहुत ही ठंड है। और वैसे भी एक एक डांड बोलने वाला काम तो नहीं है, पाइप लगा कर चले जाएंगे। फिर भी एक बार अगर सुबह भी आए, अगर पोचा और पाइप पलटा दिया तो, तो भी, भी काम हो जाता है। पाँच बजे भी आए तो, इसलिए लगा देते अब पाइप। चलो ये देखो भाई, कल गेहूँ में पानी दिया था ना, कैसा दिख रहा है अब वो, कल से तो बेहतर ही दिख रहा है अब। इसलिए एक एक दिन का पानी बहुत मैटर करता है भाई, गेहूँ के लिए बहुत मैटर करता है। तो वो दोस्तों सवा तीन तो बज गए, अब जाते हैं सोने के लिए। चलो दोस्तों अभी नहा धो के तो पूरे रेडी हो चुके हैं, तो चलो यार जाते हैं वर्ची चाय पर क्रिकेट खेलने के लिए, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए तो कोई आएगा नहीं अभी, सब चले गए खेलने के लिए। वहाँ पर जाने से दो काम हो जाते हैं, एक क्रिकेट खेलना भी हो जाता है, एक कंटेंट भी मिल जाता है, सॉरी तीन काम हो जाते हैं। एक सेहत भी अच्छी रहती है, थोड़ा सा खेल कूदना भी रहना चाहिए ना, इसलिए तो चलो जाते हैं। दोस्तों हम जा रहे थे, हर्षल ने आवाज़ दिया पीछे से, पता नहीं क्या बोल रहा है ये तो। भाई बहुत दिनों के बाद आवाज़ दिया, बहुत दिनों के बाद आवाज़ दिया।
हाँ चलो।
मैं क्रिकेट खेलने चलते क्या?
हाँ।
चलो दोस्तों अभी आने वाला है ग्राउंड अपना, चलो। तो दोस्तों यहाँ पर ग्राउंड शिफ्ट हो चुका है, ये देखो यहाँ पर आ चुका है ग्राउंड, वहाँ का ग्राउंड यहाँ पर आ चुका है अब। तो अब मैच चलो है, देखते हैं भाई मैच अब। स्वागत है आप सबका मैच में। तो यहाँ पर ट्रायल होते हुए और बड़ी आसानी से किरण ने यहाँ पर छोड़ा, सॉरी किरण सर ने यहाँ पर छोड़ा, वो भाई सीनियर है हमारे। और यहाँ पर रामटी रट्टा मारते हुए, लेकिन बॉल थोड़ा सा स्लिप हो गया, बैठा नहीं बराबर बैट पे बॉल। यहाँ पर सोमल बॉल फेंकते हुए, अब दूसरा बॉल डालते हुए मुकेश भाई यहाँ पर, और ये मारा कस के, लेकिन लगा नहीं बॉल। कोई बात नहीं यार, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। और यहाँ पर अंधाधुन बैटिंग शुरू होती है किरण की, और ये मारा कस के और हुक गया बॉल। बहुत ही अच्छा अंधाधुन बैटिंग करते हुए किरण भाई यहाँ पर, सॉरी किरण सर यहाँ पर। पता नहीं यार सर के बारे में भाई क्यों निकल जाता है भाई, सर है वो हमारे। और यहाँ पर अगला बॉल और हुक गया बॉल। ठीक है कोई बात नहीं, हाँ हाँ ऐसा आना चाहिए था। किरण सर बोलते हैं कि ऐसा आना चाहिए था बॉल, वैसा नहीं आया बॉल इसलिए हुक गया। कोई बात नहीं, अगला बॉल डालते हुए यहाँ पर मारा और ये क्या बॉल ऊंचाई में, और ये बॉल गया हाथ में फील्डर के, और यहाँ पर विकेट जाते हुए किरण सर की।
पहली ओवर में एक विकेट।
विकेट यहाँ पर गवाते हुए किरण सर की। यहाँ पर टीम को बहुत ही गुस्सा आते हुए किरण पर। ये भावेश सर क्या बोलते हैं देखो आप खुद सुन लो।
अरे वो।
अब यहाँ पर ओम भाई बॉल मारते हुए और ये बॉल गया दोनों फील्डर के पास, और यहाँ पर फेंकते हुए दूसरा रन लेने का कोई चांस नहीं, क्योंकि भाई यहाँ पर मुकेश है। मुकेश के हाथ से दो रन इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल बोले तो इम्पॉसिबल। पहला ओवर समाप्त होते हुए यहाँ पर एक ओवर पे एक रन एक विकेट। बड़ी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर नयन भाऊ और भावेश भाऊ। अब देखते हैं अगला ओवर किसका होगा। देखो अगला ओवर भी ओम डालेगा, ओम के ओवर में ओम मारेगा। आहा नज़ारा तो देखने लायक होगा यहाँ पर। और ये पहला बॉल डालते हुए और मारा ओम ने कस के, और ये बॉल जाता हुआ बाउंड्री के बाहर, छक्का। तो यार अभी सात रन होते हुए इस टीम के। बॉल बड़ा ही दूर गया था भाई, बहुत बहुत दूर गया था। बड़ी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर ओम, और ये दूसरा बॉल मारा लेकिन हुक गया। कोई बात नहीं यार, बॉल हुकना बॉल मारना तो चालू ही रहता है। अब देखते हैं अगले बॉल में कहाँ जाएगा बॉल। और ये आता हुआ बॉल यहाँ पर रेडी और मारा, और ये भी हुक गया। कोई बात नहीं यार, मारना हुकना तो चालू ही रहता है। और यहाँ पर अच्छे से अब प्लानिंग करते हो हम यहाँ पर अब लगता है छक्के से सजा देंगे बाउंड्री, लेकिन यहाँ पर बॉल नो रन के बाउंड्री पर गया हुआ। कोई बात नहीं यार, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती ही रहती है। और ये आ गया बॉल और विकेट, दो विकेट यहाँ पर, दो ओवर में दो विकेट। टीम यहाँ पर शून्य होते हुए, लेकिन क्रिश की यहाँ पर एंट्री, और क्रिश तो अब उड़ा ही डालेगा सबको। देखते अब क्रिश की बैटिंग। लास्ट बॉल यहाँ पे देखते हैं क्रिश कैसे मारता है, और ये मारा लेकिन बॉल फील्डर के हाथ में। कोई बात नहीं, इस इसके साथ इस ओवर की समाप्ति। रन कितने ये तो हमें नहीं पता, हम तो सिर्फ कव्वालियाँ कर रहे हैं यहाँ पर। तो देखते हैं अभी आगे कितने रन बन पाएंगे इस टीम के। और ये पहला बॉल मारते हुए भावेश, लेकिन मिस हो गया पहला बॉल। अब डालता हुआ दूसरा बॉल मुकेश, मुकेश यार बॉलिंग मुकेश की, आहा मज़ा ही आ जाता है मुकेश के बॉल में। ये दूसरा बॉल और भावेश की विकेट। भाई बॉलर बॉलर कप्पा है हमारा, युगांडा से लाया हमने बॉलर ये। आ, मुकेश भाई युगांडा वाले। काफी खुश दिख रहे हैं अब मुकेश भाई। और यहाँ पर ये पिसा पासाए करते हुए बैट्समैन को, मुकेश भाई की यही खासियत है, उनके पास जो बैट्समैन होता है उसको पिसाए पासाए करते हैं, फिर वो जब मारने लगता है तो ऐसा बॉल डालता है कि उसको विकेट ही गंवानी पड़ती है, आउट हो जाता है वो फिर। अब अगला बॉल डालते हुए मुकेश यहाँ पर, और ये है तुषार भाऊ बैटिंग पर। तुषार भाऊ को पाजी बोलते हैं यहाँ पर, पता नहीं क्यों तो तुषार पाजी बोलते हैं। रिस्पेक्ट है भाई हर बंदे की यहाँ पर रिस्पेक्ट की जाती है। एक बॉल तो मिस हो गया पाजी भाऊ का। अब अगला बॉल देखते हैं पाजी कहाँ पर मारता है। ये भी बॉल वाइट था, एक रन मिलता हुआ यहाँ पर। और टोटल रन कितने हुए पता नहीं, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और ये भी बॉल मिस हो गया, कोई बात नहीं यार, छोटे-छोटे शहरों में छोटी-छोटी बातें होती रहती है। अब अगला बॉल यहाँ पर और मारा, और ये बॉल ऊपर हवा की लहर में, और ये विकेट गवाते हुए यहाँ पर पाजी भाई आउट। अब बैटिंग मिलते हुए प्रज्वल को यहाँ पर, प्रज्वल की बैटिंग, अरे अरे वाह वाह वाह, सब बाउंड्री पर लग जाते जब प्रज्वल के हाथ में बैट होती है, लेकिन पहला बॉल मिस, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर ओवर की समाप्ति इन्फिनिट रन के साथ, इन्फिनिट मतलब पता नहीं। तो अब ये बैट बदलाते हुए क्रिश, बैट तो ऐसे बदला रहे जैसे चौके छक्के ही मारने वाले, पता नहीं अब क्या करने वाले वहाँ पर जाकर, वो तो अब वे वक्त ही बताएगा। और यहाँ पर पहला बॉल और ये हुक गया, ठीक है भाई। अब जाल डाल देखते हैं दूसरा बॉल, दूसरा बॉल कैसा मारते हुए यहाँ पर क्रिश, और ये दूसरा बॉल और ये मारा, लेकिन भाई नो रन की बाउंड्री पर, कोई बात नहीं यार। पूरी टीम का प्रेशर अब क्रिश लेते हुए, और ये अगले बॉल की इंतजार में, पता नहीं अब ये बॉल कहाँ पर जाएगा। और ये मारा और ये बॉल आउट क्रिश, क्योंकि स्लैब पर जाने पर आउट हो जाता है। अब बहु हेमंत भाऊ की बारी, अब देखते हैं भाई हेमंत भाई, और ये कस के मारते हुए, लेकिन वाइट बॉल, लेकिन उन्होंने बैट टच कर दी, कोई बात नहीं यार, बड़े-बड़े लोगों के साथ छोटे-मोटे हादसे होते रहते। और ये अगले बॉल, और ये मारा, और भाई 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 बॉल ही नहीं दिखा कहाँ गया तो। अरे यहाँ पर ही है क्या बॉल? ठीक है ठीक है हेमंत भू, अब ये मारते हुए रेडी बिल्कुल अगले शॉट के लिए, और ये ओ, ओ, और मारते हुए यहाँ पर बॉल यहाँ पर डायरेक्ट प्रतीक के हाथ में।
और।
यहाँ पर हेमंत भाऊ आउट होते हुए, कोई बात नहीं, वेल ट्राई वेल ट्राई। अगला बैट्समैन कौन आता है यहाँ पर पता नहीं। और यहाँ पर आ गए सागर, और ये बैट बदलाते हुए यहाँ पर दोनों बैट्समैन, और प्रज्वल भाऊ भांग संवारते हुए यहाँ पर। तो अब देखते हुए दोनों बैट्समैन की बैटिंग, और ये टायर बिल्कुल सागर मारने के लिए, सिर्फ बॉल की देरी है आने के लिए। और ये आ रहा और बॉल मिस हो रहा, कोई बात नहीं, मिस होना तो चालू ही रहेगा।
अब देखते हैं भाई कैसे मारते ये रन। और ये मारा लेकिन मिस हो गया, कोई बात नहीं, ख़त्म इनिंग पहली। पहली इनिंग में इनफाइनाइट रन की ट्विन, अब इनको भी इनफाइनाइट रन निकालने पड़ेंगे तब ये जीत पाएंगे मैच। सोमल यहाँ पर बड़ा खुश होते हुए हाथ हिलाते हुए आ रहा है यहाँ पर। ओके कोई बात नहीं, अब देखते हैं भाई इनकी बैटिंग, ये क्या निकाल पाएंगे रन कि नहीं निकाल पाएंगे पता नहीं। सभी फील्डर अपनी पोजीशन लेते हुए और बड़ा बड़ लगते हुए, और भाई यहाँ पर प्रतीक प्रैक्टिस करते हुए, और यहाँ पर मुकेश भी झिंगनंग चिकनंग करते हुए यहाँ पर बड़ा खुश दिख रहा है भाई मुकेश, क्योंकि दोनों तीन दो तीन विकेट तो मुकेश ने लिए थे भाई, खुश क्यों नहीं होगा। अब यहाँ पर पहला बॉल डालते हुए और यहाँ पर प्लेस, लेकिन डंडी गिरी, ले डंडी पीछे बीच से बॉल लग कर गिरी, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर दूसरा बॉल का इंतज़ार, और यहाँ पर हेमंत भाऊ का पहला ओवर। अब देखते हैं दूसरा बॉल चौका जाएगा या छक्का जाएगा, मैं तो बोल रहा हूँ छक्का ही जाएगा। और ये गया और मिस हो गया बॉल, कोई बात नहीं यार, मिस होना तो दोनों टीम में चालू रहेगा। हेमंत यहाँ पर काफ़ी प्लानिंग के साथ बॉल डालते हुए, और अब ओम भी काफ़ी प्लानिंग के साथ मारते हुए, और ये गया और ये प्लेस करते हुए बहुत अच्छे तरीके से, आहा एक रन बड़े आसानी से प्राप्त करते हुए। अब आ गए क्रीज पर प्रतीक। भाई प्रतीक की बैटिंग का तो जवाब ही नहीं, बाउंड्री पर ही लगना पड़ता है भाई जब प्रतीक उतरता है बैटिंग पर तो। अब देखते प्रतीक कहाँ पर मारता है, और ये, ये क्या भाई पहले से ही नो बॉल डाला, ठीक है भाई कोई बात नहीं। अब देखो एक बार बॉल सिर्फ टच तो होने दो बैट को, फिर देखो बॉल कहाँ कहाँ जाता है। प्रतीक पूरा बाउंड्री देखते हुए कहाँ मार रहा है कहाँ नहीं। और हाँ अब प्रतीक रेडी, अब देखते हैं। और ये देखो वाइट, देखो यार इतना अच्छे से प्लानिंग करते हुए प्रतीक, लेकिन वाइट बॉल डालते हुए अब क्या करे प्रतीक, बॉल ही वाइट आया तो फिर क्या करेगा वो, कोई बात नहीं चलो। अब प्रतीक फिर से तैयार, और ये मारते हुए, लेकिन बॉल थोड़ा सा चुक गया निशाना, कोई बात नहीं यार, आउट हो गया प्रतीक। दूसरे प्लेयर की एंट्री यहाँ पर। अब देखते हैं भाई मैच में ट्विस्ट आ गया है, पता नहीं अब कौन सी टीम जीतने वाली है, क्योंकि विकेट भी बराबर रन भी बराबर जा रहे दोनों टीम के। अब देखते हैं इस प्लेयर पे निर्भर है पूरी मैच, ये कैसे खेलता है तो। अब ये डाला बॉल और ये हुक गया, कोई बात नहीं यार, बाउंस थोड़ा सा ऊपर था बॉल, बाउंस के करीब था इसलिए हुक गया। अब ये मारा कस के, अब ये चौका ही देकर जाएगा, और चौका दोनों फील्डर के बीच में से बॉल जाता हुआ।
अपोजिट टीम के प्लेयर काफ़ी निराश होते हुए यहाँ पर चार रन। अभी काफ़ी प्रेशर झेलते हुए अपोजिट टीम, क्योंकि रन तो भाई चार निकले यहाँ पर। और ये मारा एक शॉट और यहाँ पर एक रन लेते हुए और किरण के पास बॉल और किरण हाथ में बॉल लेकर फेंकता हुआ एक रन इस बॉल में। काफ़ी अच्छे साझेदारी दो प्लेयर की और लेकिन भावेश का ओवर है। भावेश तो चाहेगा कि ये साझेदारी मोड़े, देखते अब मोड़ दे कि नहीं। ये बॉल गया हेमंत के हाथ में और हेमंत ने पकड़ा। अच्छे से फील्डिंग करते हैं लेकिन एक रन तो भाई देना ही पड़ेगा क्योंकि ये प्लेयर मानने वाले नहीं है। अब अगला बॉल देखते हैं कैसा मारता है और ये एक रन किरण के पास गया बॉल और किरण से हाथ से छूटा भाई। दो रन निकालते हुए यहाँ पर गैप में से। बड़ी अच्छी साझेदारी दोनों प्लेयर की। काफ़ी आसानी से ये टीम मैच जीतते हुए अगली टीम निराश होते हुए यहाँ पर।
तो दोस्तों हम तो फिलहाल मैच देख रहे हैं, हमें लिया ही नहीं किसी ने, तो अब मैच देख <laughs> मैच देखते और निकलते भाई घर के लिए। आज तो घनघोर बेइज्जती हो गई। चलो।
हमको किसी ने लिया नहीं तो अभी हम जा रहे हैं घर। और और लाइक कर देना और वीडियो पे नए हो बेल आइकन दबा देना, सब्सक्राइब कर देना।
और चैनल को चलो
जा रहे हैं हम।
तो दोस्तों अभी तो जा रहे हैं नेट कैफे में फॉर्म भरने के लिए। कल जो गए थे ना वापस आए थे, हुआ ही नहीं था कल फॉर्म भरना, तो आज जाते। तो चलो भाई आज होना चाहिए वो, हाँ, मतलब घर पे, कल नहीं थे वो भैया घर पे। तो चलो अब जाते भाई, अब नहीं होता खेत में काम, अब करेंगे सरकारी नौकरी। चलो तो दोस्तों फॉर्म तो अभी भर दिया हमने इंडियन पोस्ट ऑफिस का, तो चलो अब जाते हैं घर भाई, खाना वाना खाते फिर सो जाते।